तो जी, जिस खिलाड़ी ने जिताया था साल 2007 और साल 2011 का टी ट्वेंटी WORLD CUP और ODI WORLD CUP, अब उसी खिलाड़ी ने कर दी है 2023 WORLD CUP को लेकर एक बहुत बड़ी भविष्यवाणी। जी हां, आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस खिलाड़ी की बात कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं original sixer king YUVRAJ SINGH की। जी हां, YUVRAJ SINGH का एक हाल ही में लेटेस्ट बयान आया है, जहां पर जब उनसे पूछा गया कि टीम इंडिया के 2023 WORLD CUP में जीतने के चांसेस क्या हैं, तो YUVRAJ SINGH ने दो टूक होकर यह बात कह दी कि देखिए, मैं नहीं देख पा रहा हूं टीम इंडिया को जीतते हुए। अब उन्होंने पूरा क्या बात कही है, उन्होंने पूरी बात क्या कही है, किस तरीके से उन्होंने जस्टिफाई किया है अपनी बात को, क्या पॉइंट्स YUVRAJ SINGH ने रखे हैं और क्या सवाल YUVRAJ SINGH ने पूछे हैं, वो सभी आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो वीडियो तो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जब YUVRAJ SINGH से सवाल पूछा जाता है साल 2023 में होने वाले ODI WORLD CUP के लिए टीम इंडिया कितनी तैयार है, क्या टीम इंडिया WORLD CUP ना जीत पाने का सूखा खत्म कर पाएगी इस साल, तो YUVRAJ SINGH ने बोला कि बहुत ही मुश्किल है। और उन्होंने कहा कि to be honest as a patriotic तो मैं कह दूंगा कि हाँ, as an Indian team India जीतेगी, हम टीम इंडिया टीम इंडिया चिल्लाएंगे, लेकिन अगर आप रियलिस्टिकली देखें, अगर आप टीम इंडिया को देखें तो टीम इंडिया में लॉट ऑफ कंसर्न्स हैं। वो कंसर्न्स क्या हैं कि आपका मिडिल ऑर्डर अभी भी इंजर्ड चल रहा है। जो तीन बड़े प्लेयर थे, जो तीन मिडिल ऑर्डर के बड़े नाम हैं, जैसे कि केएल राहुल, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, ये तीनों अभी इंजर्ड हैं। ऋषभ पंत की बात करें तो ऋषभ पंत तो ये WORLD CUP नहीं खेल सकते हैं, लेकिन जहां तक बात है श्रेयस अय्यर की और केएल राहुल की, तो रिपोर्ट जरूर आ रही हैं कि ये दोनों WORLD CUP में वापसी कर सकते हैं, लेकिन WORLD CUP में ये दोनों कितने फिट होंगे, WORLD CUP से पहले क्या मैच फिटनेस होगी, वो अभी भी सवालों के घेरे में है। और क्योंकि YUVRAJ SINGH खुद, खुद YUVRAJ SINGH जो है वो पुख्ता नहीं हो पा रहे हैं इन दोनों के ऊपर जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनको लेकर, इसीलिए YUVRAJ SINGH बोल रहे हैं कि भाई अभी भी कुछ नहीं कह सकते हैं कि टीम इंडिया ये WORLD CUP जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी, लेकिन कंसर्न्स मैं यहां से बहुत सारे देख रहा हूं। और बाद में YUVRAJ SINGH ने काफी सारे सवालों के जवाब भी दिए और कुछ सवाल खड़े भी किए। उन्होंने ये कहा कि देखिए, जैसे 2007 का टी ट्वेंटी WORLD CUP आप देख लें, 2011 का आप ODI WORLD CUP देख लें, वहां पर हमने स्ट्रॉन्ग मिडिल ऑर्डर देखा था। यहां पर अगर आप देखेंगे इस टीम में तो ओपनर्स और टॉप ऑर्डर कमाल के हैं, चाहे आप ROHIT SHARMA, शुभमन गिल हों, उसके बाद VIRAT KOHLI हों, लेकिन मिडिल ऑर्डर में कौन है? क्या कोई मैनेजमेंट में मिडिल ऑर्डर पर काम कर रहा है? ओपनिंग एक डिफरेंट चीज होती है, मिडिल ऑर्डर में खेलना डिफरेंट चीज होता है। तो ऐसे प्लेयर्स कहाँ हैं हमारे पास जो मिडिल ऑर्डर में जब कभी ऊपर से कोलैप्स होता है तो मिडिल ऑर्डर में वो टीम में खड़े रहें, मैदान पर खड़े रहें और टीम को निकाल दें। तो क्या ऐसे प्लेयर्स के ऊपर काम किया जा रहा है? उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि ऐसे प्लेयर्स के ऊपर अभी काम किया जा रहा है। तो ये साल 2023 WORLD CUP के लिए हम सब लोग जितने एक्साइटेड हैं कि टीम इंडिया ये WORLD CUP जीतेगी, टीम इंडिया ये WORLD CUP जीतेगी, लेकिन जिस खिलाड़ी ने WORLD CUP जिताए हैं, जिस खिलाड़ी ने WORLD CUP में अच्छी अच्छी परफॉर्मेंसेस दी, मैच विनिंग नॉक्स खेली, मैन ऑफ द टूर्नामेंट बने, अब उसी खिलाड़ी ने कह दिया है कि ये ODI WORLD CUP team India के लिए जीत पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि मिडिल ऑर्डर की समस्या अभी भी बनी हुई है। और जो समस्या हमें 2015 ODI WORLD CUP के सेमीफाइनल में देखने को मिली, जो समस्या हमें 2019 WORLD CUP के सेमीफाइनल में देखने को मिली, आई होप सो कि इस बार के WORLD CUP में वो प्रॉब्लम हमें देखने को ना मिले। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा। जो YUVRAJ SINGH ने बातें कही हैं, आप सिक्सर किंग से कितना सहमत हैं, कितना सहमत नहीं है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए Sportsyaari को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।